Hello guys, welcome to Ars Study Point channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में हम CTET exam के बारे में पूरी विस्तार से चर्चा करेंगे। यदि आप भी शिक्षक बनने का सपना अपनी आंखों में संजोए हैं तो अपने आपने इस परीक्षा का नाम अवश्य सुना होगा। हो सकता है कि आप में से कुछ इस परीक्षा के विषय में जानते हो। बहुत से विद्यार्थी इस परीक्षा में सम्मिलित होते हैं, लेकिन पर्याप्त जानकारी के अभाव में परीक्षा में सफल नहीं हो पाते हैं। इस परीक्षा की गिनती बहुत कठिन परीक्षाओं में होती है। इस परीक्षा में उत्तीर्ण प्रतिशत भी बहुत कम होता है। इस प्रकार कुछ विद्यार्थी एक से दो बार असफल प्रयास करने के बाद इस परीक्षा को छोड़ देना ही उचित समझते हैं और अपने अध्यापक बनने के लक्ष्य से भटक जाते हैं, क्योंकि उनके पास CTET exam के बारे में सही जानकारी और सही रणनीति नहीं होता है। ऐसे में CTET exam को पास करने के लिए आपके पास पूरी जानकारी तथा सही रणनीति का होना आवश्यक है। आज हम आपको इस परीक्षा के विषय में पूरी जानकारी, जैसे CTET क्या होता है, CTET के लिए क्या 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 क्वालिफिकेशन चाहिए, CTET से क्या फ़ायदा है, CTET क्यों करना चाहिए, CTET ki taiyari kaise kare आदि इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे, जिसकी मदद से आप इस परीक्षा में सफल होंगे और अपने अध्यापक बनने के सपने को पूरा करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि What is CTET, अर्थात CTET परीक्षा क्या है। सबसे पहले आपको बता दें कि CTET का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। यह एक केंद्रीय अध्यापक पात्रता परीक्षा है, अर्थात सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है, जिसका आयोजन केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अर्थात सीबीएसई, जिसका full form central board of secondary education होता है, नई दिल्ली द्वारा जारी किया जाता है। यह एक ऐसी परीक्षा है जिसके जरिए शिक्षक बनने के लिए आपकी योग्यता की जांच की जाती है। अगर आप प्राइमरी शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपको CTET की परीक्षा को पास करना अनिवार्य है। इस परीक्षा के द्वारा प्राइमरी शिक्षकों के व्यवहारिक तथा मानसिकता की जांच की जाती है। इस परीक्षा का मुख्य उद्देश्य शिक्षक के अध्यापन की क्षमता को परखना है। जो विद्यार्थी अध्यापक बनने का सपना देख रहे हैं उनके लिए इस परीक्षा को पास करना अनिवार्य है। ध्यान रखिएगा, CTET एक ऐसी CTET परीक्षा का उद्देश्य होता है कि शिक्षक के अध्यापन की क्षमता को परखा जाए ताकि वो बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा दे पाए। 2011 से पहले कक्षा एक से कक्षा आठ तक अध्यापक बनने के लिए ग्रेजुएशन अर्थात बीए, बीकॉम, बीएससी के बाद बीएड अर्थात बैचलर ऑफ एजुकेशन करना आवश्यक होता था। उसके बाद सरकारी अध्यापक बनने के लिए अभ्यर्थी द्वारा प्राप्त किए गए अंकों के आधार पर सरकार द्वारा मेरिट लिस्ट से अध्यापकों का चयन किया जाता था। ध्यान रखिएगा, 2011 से पहले CTET की परीक्षा नहीं होती थी। 2011 से पहले टीचर बनना बहुत ही आसान होता था। ग्रेजुएशन के बाद, बीएड करने के बाद अंकों, प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट लिस्ट सरकार द्वारा जारी किया जाता था और अध्यापकों का चयन हो जाता था। लेकिन 2011 में सरकार के द्वारा एक नया नियम लागू किया गया, जिसके अनुसार अध्यापक बनने के इच्छुक अभ्यर्थियों की नई नियुक्तियों के लिए सभी उम्मीदवारों को ग्रेजुएशन और बीएड के बाद CTET की परीक्षा पास करना आवश्यक हो गया है। इस परीक्षा में उम्मीदवारों की बच्चों को पढ़ाने की योग्यता को परखी जाती है। जो उम्मीदवार इस परीक्षा में सफल होते हैं वही शिक्षक बनने के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस परीक्षा का उद्देश्य बच्चों को बेहतर शिक्षा प्रदान करना होता है, क्योंकि जब शिक्षक के पास ही पढ़ाने की योग्यता ही नहीं होगी तो वह बच्चों को कैसे बेहतर शिक्षा दे सकते हैं। इसलिए CTET परीक्षा का आयोजन किया जाता है। यह परीक्षा वर्ष में दो बार आयोजित की जाती है। यह परीक्षा राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित कराई जाती है। इस परीक्षा का मान्यता हमारे देश के हर एक राज्य में है। जिन अभ्यर्थियों ने ग्रेजुएशन के साथ बीएड की परीक्षा पास की हो और वह सरकारी स्कूल का अध्यापक बनना चाहते हैं तो उनके लिए इस परीक्षा को पास करना आवश्यक है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि CTET परीक्षा में कितने पेपर होते हैं। CTET परीक्षा में दो पेपर होते हैं। पेपर वन उनके लिए होता है जो अभ्यर्थी कक्षा एक से कक्षा पाँच तक के लिए शिक्षक बनना चाहते हैं, और पेपर टू उनके लिए होता है जो अभ्यर्थी कक्षा छः से कक्षा आठ तक के लिए अध्यापक बनना चाहते हैं। जो उम्मीदवार कक्षा एक से पाँच तक और कक्षा छः से आठ तक दोनों अर्थात both primary stage and elementary stage में शिक्षक बनने के लिए आवेदन करना चाहते हैं, वह अपनी योग्यता के अनुसार दोनों पेपर में सम्मिलित हो सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कक्षा एक से पाँच तक अर्थात प्राइमरी स्टेज के शिक्षक बनने के लिए शैक्षिक योग्यता क्या होनी चाहिए। पहले पेपर के लिए कक्षा एक से लेकर कक्षा पाँचवीं तक के शिक्षक के लिए योग्यता की जांच की जाती है। पहले पेपर का परीक्षा देने के लिए आपको किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं की परीक्षा किसी भी विषय से कम से कम साठ प्रतिशत अंकों के साथ पास करनी होती है। बारहवीं के साथ साथ आपको डीएड अर्थात डिप्लोमा इन एजुकेशन या डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन अर्थात डीएलएड का कोर्स किसी मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूशन से करना होता है और इसमें अच्छे मार्क्स भी चाहिए होता है। दूसरे पेपर अर्थात कक्षा छः से कक्षा आठ तक अर्थात एलिमेंट्री स्टेज के शिक्षक बनने के लिए शैक्षिक योग्यता।
दूसरे पेपर के लिए कक्षा छः से कक्षा आठ तक के शिक्षकों की योग्यता की जांच की जाती है। दूसरे पेपर की परीक्षा देने के लिए आपको किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं की परीक्षा साठ प्रतिशत अंकों के साथ पास करनी होती है। साथ ही साथ आपको किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी और कॉलेज से किसी भी विषय से ग्रेजुएशन की डिग्री पचास प्रतिशत अंकों के साथ पास करना होता है। ग्रेजुएशन के साथ साथ आपको बीएड कोर्स करना भी अनिवार्य होता है, तभी आप दूसरे पेपर की परीक्षा को दे सकेंगे। ग्रेजुएशन और बीएड करने वाले उम्मीदवार पहले स्तर तथा दूसरे स्तर दोनों की परीक्षा दे सकते हैं, अर्थात ग्रेजुएशन और बीएड जो भी अभ्यर्थी किए हुए हैं वे पहले स्तर अर्थात प्राइमरी स्टेज और दूसरे स्तर अर्थात सेकेंडरी स्टेज दोनों की परीक्षा दे सकते हैं। अब बात कर लेते हैं CTET के लिए एज लिमिट क्या होनी चाहिए। CTET की परीक्षा के लिए कुछ उम्र सीमा रखी गई है, तो अगर आप यह एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपकी न्यूनतम आयु 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम आयु तय नहीं की गई है, अर्थात आप जब तक चाहें दे सकते हैं। CTET की परीक्षा कब आयोजित की जाती है? CTET की परीक्षा केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड नई दिल्ली द्वारा वर्ष में दो बार जुलाई और दिसंबर माह में आयोजित की जाती है। ध्यान रखिएगा, CTET की परीक्षा वर्ष में दो बार आयोजित की जाती है, एक जुलाई में और एक दिसंबर माह में। अब आपके मन में क्वेश्चन होगी कि CTET की परीक्षा किस भाषा में आयोजित की जाती है, तो इसका आंसर है CTET की परीक्षा हिंदी तथा अंग्रेजी सहित 20 भारतीय भाषाओं में आयोजित की जाती है। परीक्षार्थी को इनमें से दो भाषाओं का चयन करना होता है। ये 20 भाषाएं निम्नलिखित हैं: हिंदी, अंग्रेजी, गारो, बंगाली, असामीज, खासी, मलयालम, गुजराती, कन्नड़, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, मिजो, उड़िया, पंजाबी, तिब्बती, संस्कृत, उर्दू या तेलुगु। आप इन 20 भाषाओं में किसी भी दो भाषाओं का चयन करके CTET की परीक्षा दे सकते हैं। अब बात कर लेते हैं CTET परीक्षा का पैटर्न क्या होता है। CTET परीक्षा में आपसे ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाते हैं, यानी आपको हर एक प्रश्न के चार विकल्प दिए जाएंगे, आपको उनमें से सही विकल्प को चुनना होता है। CTET की परीक्षा में निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। CTET परीक्षा का pattern one first level exam के लिए अर्थात पेपर वन के लिए कुल डेढ़ सौ अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। इस परीक्षा के लिए कुल दो घंटे तीस मिनट का समय दिया जाता है। इतने समय में ही डेढ़ सौ अंकों के प्रश्नों को हल करना होता है। आपको पेपर वन एग्जाम के लिए अर्थात प्राइमरी स्टेज के एग्जाम के लिए डेढ़ सौ अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। इस परीक्षा के, के लिए कुल समय आपको दो घंटे तीस मिनट का समय दिया जाता है। प्रत्येक प्रश्न एक एक अंक के होते हैं।
इसमें हिंदी से 30 अंक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अंग्रेजी से भी 30 अंक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, गणित से 30 अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं और बाल विकास अर्थात चाइल्ड डेवलपमेंट पेडोलॉजी से 30 अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं और पर्यावरण अर्थात इन्वायरमेंटल स्टडीज से भी 30 अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। अब बात कर लेते हैं पेपर टू की परीक्षा पैटर्न की। पेपर टू अर्थात सेकेंडरी स्टेज दूसरे स्तर की परीक्षा में भी डेढ़ सौ अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। इस परीक्षा के लिए भी आपको दो घंटे तीस मिनट का समय दिया जाएगा। इसमें हिंदी से तीस अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं, अंग्रेजी से भी तीस अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं और बाल विकास से भी तीस अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। लेकिन सामाजिक विज्ञान या गणित और विज्ञान से साठ अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। अब बात कर लेते हैं सामाजिक विज्ञान या गणित और विज्ञान कौन से सब्जेक्ट किसके लिए है। अगर आपने अपनी ग्रेजुएशन सामाजिक विज्ञान विषय से की है तो आप सामाजिक विज्ञान के साठ अंक के प्रश्नों को हल कीजिएगा और अगर आपने अपना ग्रेजुएशन विज्ञान और गणित जैसे विषय से की है तो आप साठ अंक के प्रश्न गणित और विज्ञान के हल करेंगे। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रही होगी कि अगर जिन्होंने बीकॉम अर्थात कॉमर्स से ग्रेजुएशन किया है तो वो सामाजिक विज्ञान के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे या फिर मैथ के। तो इसका आंसर होगा, अगर आपने अपना ग्रेजुएशन कॉमर्स विषय से किया है तब भी आप सामाजिक विज्ञान के प्रश्नों को हल करेंगे। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रही होगी कि CTET एग्जाम के लिए आवेदन कैसे करें। जो CTET परीक्षा में सम्मिलित होना चाहते हैं वह CTET की आधिकारिक वेबसाइट पर ऑनलाइन माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, जो भी परीक्षार्थी CTET परीक्षा में सम्मिलित होना चाहते हैं वह CTET की आधिकारिक website W W dot CTET dot N I C dot in पर ऑनलाइन माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि आखिर CTET परीक्षा की तैयारी कैसे करें, how to prepare for CTET exam. किसी भी परीक्षा में कामयाबी पाने के लिए आवश्यक है कि उस परीक्षा के लिए एक रणनीति बनाई जाए। आपको यह पता होना चाहिए कि ऐसा क्या करें जिससे कि हमें कामयाबी मिले। यहाँ पर आपको ऐसी कुछ बातें समझाई जाएंगी जिनके माध्यम से आप परीक्षा में कामयाबी पा सकते हैं। हमारा पहला टिप्स है, कम से कम आप पाँच से छः घंटे का स्टडी टाइम टेबल बनाएं और CTET एग्जाम सिलेबस को अच्छी तरह से पढ़ें। ध्यान दीजिएगा, यदि आप CTET एग्जाम में सफल होना चाहते हैं तो सबसे पहले CTET एग्जाम के सिलेबस को अच्छे से पढ़ें। परीक्षा में किन टॉपिक से प्रश्न पूछे जाएंगे, जब तक आपको यह पता नहीं होगा तब तक आप तैयारी नहीं कर सकते। CTET Syllabus को CTET परीक्षा की आधिकारिक वेबसाइट अर्थात W W dot CTET dot N I C dot in से डाउनलोड कर लें। फिर सिलेबस के अनुसार अपने स्टडी टाइम टेबल में सभी टॉपिक्स को जगह दें।
और थर्ड पॉइंट है कि परीक्षा पैटर्न को ध्यान से समझें। आपको यह जानना आवश्यक है कि प्रश्न पत्र में कितने प्रश्न आएंगे, प्रत्येक प्रश्न के लिए कितने अंक निर्धारित हैं, परीक्षा की अवधि कितनी है, प्रश्न पत्र में कितने सेक्शन हैं, किस सेक्शन में कितने प्रश्न हैं, उत्तीर्ण होने के लिए कम से कम कितने अंक प्राप्त करना अनिवार्य है आदि। जब आपको यह सब बातें पता होंगी तो आप बेहतर तरीके से अपनी तैयारी कर पाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट है कि एनसीईआरटी की किताबों से पढ़ें। किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी के लिए एनसीईआरटी की पुस्तकें सबसे बेहतर होती हैं। CTET के लिए भी एनसीईआरटी की पुस्तकें ही पढ़ें। एनसीईआरटी की जो पुस्तक होती है उसमें आपको किसी भी टॉपिक की डीप नॉलेज प्रदान की जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है कि प्रैक्टिस सेट बनाएं। तैयारी के बीच बीच में अपना स्वयं का मूल्यांकन करते रहें। आप प्रैक्टिस सेट या मॉक टेस्ट करके अपनी तैयारियों का अनुमान लगा सकते हैं। इससे आपको यह पता चलता है कि कहाँ पर अभी और मेहनत करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट टिप है, पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों को समझने का प्रयास करें और उसे सॉल्व करें। आपको यदि परीक्षा की बारीकियों को समझना है तो आपको पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों अर्थात CTET प्रीवियस ईयर पेपर्स को देखें, देखना होगा और उसे सॉल्व करने का प्रयास करना होगा और उनका एकदम अच्छे तरीके से विश्लेषण करें। उससे आपको परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों की प्रकृति, महत्वपूर्ण टॉपिक आदि की जानकारी मिलेगी और उसके आधार पर अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं। और लास्ट पॉइंट है, लास्ट टिप्स है कि तनाव बिल्कुल भी नहीं लें। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप्स है। तनाव बिल्कुल भी नहीं लें। आप परीक्षा परिणाम के लिए बिल्कुल भी परेशान ना हो। आप बस मन लगाकर परीक्षा की तैयारी करें। जो लोग इस परीक्षा में सफल होते हैं उनके पास कोई जादुई छड़ी नहीं होती है और ना ही उनके पास कोई विशेष शक्ति है। वे भी आपके जैसे ही सामान्य इंसान ही हैं। इसलिए तनाव बिल्कुल भी ना लें और परीक्षा की तैयारी एकदम अच्छे ढंग से करें। अपने आप पर यह विश्वास रखें कि आप सफल अवश्य होंगे। अब बात कर लेते हैं कि CTET में पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए। आपके मन में ये क्वेश्चन जरूर आ रही होगी कि आखिर CTET में पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए। इस परीक्षा में सफल होने के लिए अभ्यर्थी को साठ फीसदी अंक प्राप्त करना अनिवार्य है। अर्थात इस प्रकार प्रत्येक प्रश्न पत्र में डेढ़ सौ से कम से कम नब्बे अंक प्राप्त करना अनिवार्य है। ध्यान रखिएगा, CTET परीक्षा में पास होने के लिए साठ प्रतिशत अंक अर्थात डेढ़ सौ में से कम से कम नब्बे अंक प्राप्त करना अनिवार्य है। हालांकि सरकार ने यह भी कहा है कि S C, S T, O B C श्रेणी के उम्मीदवारों को स्कूल मैनेजमेंट आरक्षण के नियमानुसार छूट दे सकते हैं, लेकिन यह सलाह भी दी जाती है कि नियुक्ति प्रक्रिया में CTET स्कोर को वेटेज देना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कि CTET एग्जाम कितनी बार आप दे सकते हैं।
CTET प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए किए जाने वाले प्रयासों की संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं है। यदि आप एक बार यह परीक्षा उत्तीर्ण कर लेते हैं तो दोबारा अपने स्कोर को सुधारने के लिए आप फिर से परीक्षा में सम्मिलित हो सकते हैं। आपके मन में नेक्स्ट क्वेश्चन आ रही होगी कि आखिर CTET प्रमाण पत्र की वैधता अवधि कितनी होती है। CTET क्वालिफाइंग सर्टिफिकेट अर्थात CTET प्रमाण पत्र की वैधता अवधि सभी वर्गों के उम्मीदवारों के लिए CTET परीक्षा परिणाम आने की तिथि से लेकर के सात वर्षों तक वैध है। ध्यान रखिएगा, CTET परीक्षा परिणाम के आने की तिथि से लेकर के सात वर्षों तक ही CTET क्वालिफाइंग सर्टिफिकेट वैध होता है। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रही होगी कि क्या CTET के बाद सीधे नौकरी मिल जाती है, तो इसका आंसर होगा कि जी नहीं, CTET परीक्षा पास करने से ही आप शिक्षक नहीं बन जाते, बल्कि यह केवल एक अध्यापक पात्रता परीक्षा अर्थात टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है जो शिक्षक बनने के लिए आवेदन करने के योग्य बनाती है। इसका अर्थ यह है कि सरकार द्वारा जब भी शिक्षक विज्ञप्ति निकाली जाएगी तो आप उसमें तभी आवेदन कर सकते हैं जब आपके पास अन्य वांछित योग्यताओं के साथ CTET प्रमाण पत्र होगा। बिना CTET पास किए हुए आप अध्यापक का आवेदन नहीं कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि CTET एग्जाम के बाद कैरियर स्कोप क्या होता है। CTET परीक्षा के जरिए आप किसी प्राइवेट स्कूल या फिर सीबीएसई बोर्ड के स्कूलों में प्राइमरी शिक्षक के तौर पर आवेदन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, CTET एग्जाम के बाद आप किसी प्राइवेट स्कूल या फिर सीबीएसई बोर्ड के स्कूलों में प्राइमरी शिक्षक के तौर पर आवेदन कर सकते हैं। इस परीक्षा के जरिए केंद्रीय विद्यालय समिति, सैनिक विद्यालय समिति, नवोदय विद्यालय समिति जैसे हमारे देश के विद्यालयों में प्राइमरी शिक्षक के लिए आवेदन कर सकते हैं। यही नहीं, राज्य सरकार के अधीन विद्यालयों में जब भी अध्यापक की नियुक्ति निकाले नियुक्तियां निकलेंगी तो आप उनमें आवेदन कर सकते हैं और अपना कोचिंग सेंटर भी खोल सकते हैं। अब आपके मन में आ रही हो कि कोचिंग सेंटर तो कोई भी खोल लेता है, लेकिन ध्यान रखिएगा जिसके पास CTET क्वालिफाइंग सर्टिफिकेट होता है उन्हीं का कोचिंग सेंटर वैध होता है। Thank you दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और आपको किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो Comment Section में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तथा आई बटन दोनों पर दिया गया, आप जरूर देखें। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।